Hello friends, welcome to mrk mechanical. देखिए लाइव टेस्ट थ्री है ये, तो चलिए इसको करते हैं। आठ बज चुके हैं, ठीक है। तो ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले जो भी स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा इंजीनियरिंग से जो भी हैं, डिप्लोमा करे हुए या बीटेक करे हुए, तो एग्जामिनेशन के लिए देखिए S S C J E, U P triple S C J E और U P R V U N L J E और पी एस यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा ये टेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, टेस्ट में आवाज़ आ रही होगी सबको, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको क्या करना है, सबको आंसर देना है। आपको पाँच से छः सेकंड दूंगा मैं, ठीक है, क्वेश्चन के बाद, और उसके बाद आपको आंसर देना है। और लास्ट में आके, लास्ट में जाके आपको क्या करना है, स्कोर बताना है आपका कि बीस में से आपने कितने सही करे हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, आगे देखिए। तो देखिए ये क्वेश्चन देखिए upsssc je में पूछा गया है, when a coal is first dried and then crushed to fine powder by pulverise, pulverised machine, the resulting fuel is called. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा भाई, इसका आंसर बताइए। तो देखिए इसका आंसर जो होगा ना वो होगा नन ऑफ दिस, ठीक है। डी इसका आंसर हो जाएगा, एक मिनट में कलर बदल लूँ थोड़ा, ठीक है। डी आंसर हो जाएगा, हो जाएगा इसका नन ऑफ दिस, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, टू देखिए, which of the following variable control the physical property of a perfect gas. बताइए इसका आंसर क्या होगा, आंसर बताओ भाई। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बताइए, क्या आंसर होगा। देखिए which of the following variable control the physical property of the perfect gas. तो फिजिकल प्रॉपर्टी के लिए क्या, देखो प्रेशर भी होता है, टेम्परेचर भी होता है, वॉल्यूम भी होता है, ठीक है। तो ऑल ऑफ these उसका आंसर हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, लाइक कर देना भाई बस वीडियो को, ठीक है। टेस्ट आपके लिए तैयार किया है तो लास्ट लाइक, आप लाइक कर सकते हैं इसको। देखिए इसका आंसर बताइए थ्री का, the main cause for the irreversibility is, क्या कारण होता है इरिवर्सिबिलिटी का। ये सब U P triple S C J E के क्वेश्चन आए हुए हैं, बताइए। Unrestricted expansion, machine, mechanical and fluid friction, heat transfer with a finite temperature difference, all of above, बताइए। तो देखिए इसका आंसर होगा क्या, डी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा। जल्दी जल्दी कर लेते हैं टेस्ट को, ज़्यादा समय नहीं लगाऊंगा, बीस क्वेश्चन में ज़्यादा ज़्यादा पंद्रह मिनट लगेंगे, जल्दी जल्दी खत्म हो जाएगा, ठीक है। आपको बस आंसर बता देना है लगातार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर फोर बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखो the compression ratio is the ratio of, compression ratio बताइए क्वेश्चन नंबर फोर का। Total volume, volume to swept volume होता है क्या, या फिर total volume of clearance volume, swept volume to total volume और total volume to clearance volume, बताइए क्या आंसर होगा इसका। तो देखिए इसका आंसर होगा, होगा total volume upon clearance volume, मतलब V S plus V C होता है ना, अपॉन we सी होता है, ठीक है, पता होगा आपको सबको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर फाइव बताइए क्या आंसर होगा। The condition for a perfect vacuum absolute zero pressure can be attained at, बताइए क्या आंसर होगा इसका।
क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बताइए। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा a temperature of 273.16 degree Celsius, ठीक है। तो एब्सोल्यूट प्रेशर की कंडीशन के लिए यही होता है 273.16 डिग्री सेल्सियस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए। आंसर आप जल्दी जल्दी बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा क्या क्या है। देखो ये क्या कह रहा है question number six, in an immersed body centre of pressure is, बताइए इमर्स बॉडी की कंडीशन में सेंटर ऑफ प्रेशर होता है वो कहाँ होता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर बताइए भाई, जल्दी जल्दी बताओ, ठीक है, मैं बता रहा हूँ। तो देखिए ये हो जाएगा answer below of centre of gravity, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, आंसर बताओ। The hammer blow in pipe occurs when, बताइए। There is a excessive leakage in the pipe, आगे बताइए क्या होगा। The pipe burst under the high pressure of fluid, तो इसका जो सेवन का आंसर हो जाएगा भाई वो हो जाएगा, देखो the flow of fluid through the pipe is suddenly brought to rest by closing of valve, ठीक है। तो हैमर ब्लो क्या होता है, हैमर ब्लो मैं बहुत बार बता चुका हूँ। कोई पाइप लाइन है, ठीक है, इसमें आपका वाल्व लगा हुआ है और यहाँ से आ रहा है पानी, आपने अचानक से बंद कर दिया एक दो सटाक सीना, ठीक है, तो क्या होगा, इसमें प्रेशर वेव लगेंगी बहुत ज़्यादा तेज़ी से, ठीक है, पाइप में, और पाइप ब्रस्ट होने की संभावना बढ़ जाती है, इसको हैमर ब्लो बोलते हैं। तो सी आंसर उसका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर एट का आंसर बताइए। According to the Bernoulli equation, Bernoulli equation आपको पता होगी, बताइए क्या होगा आंसर इसका। तो देखिए सबको पता है यार, ठीक है, Z plus rho upon g, rho g, ठीक है, पी अपॉन रो जी होता है और plus V square upon two g होता है, ठीक है, यही होता है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, Z plus P upon rho g datum head plus pressure head plus velocity head is equal to constant, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बताइए भाई क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर बताइए। When a tube of small diameter is dipped in water the water rise in the tube with an upward surface, बताइए क्या होगा इसका आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बताओ। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या होगा, ठीक है, कॉनकेव हो जाएगा, ठीक है, मतलब पानी में ऐसा करके पानी भरा हुआ है भाई, ठीक है, पानी भरा हुआ है, एक पतली सी ट्यूब इसको करोगे ना तो इस तरीके से आपका कॉनकेव सरफेस बन जाएगी, ठीक है, कॉनकेव होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number ten, very most important question है। According to the Darcy formula the loss of head due to friction the pipe is where F is Darcy coefficient and L L length of pipe, V velocity of liquid in pipe, D diameter of pipe. बताइए डार्सी फार्मूला क्या होता है, बहुत बार पढ़ा होगा भाई, बहुत न्यूमेरिकल भी आते हैं इससे, तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन है पीएसयू में आने वाले। बताइए, कुछ लोगों को लग रहा होगा बहुत सरल टेस्ट है, ठीक है, मैं मानता हूँ सरल है, लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए तो हार्ड है ना। तो बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है, जो आ रहा है उनका तो अच्छा स्कोर बन जाएगा ना, बताइए। तो इसका हो जाएगा देखो फोर F L V square upon two G D, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो डी डी आंसर इसका हो जाएगा, क्या आंसर हो जाएगा अभी, डी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन इलेवन देखिए, इलेवन का क्वेश्चन बताइए भाई क्या होगा। The high cutting speed and large rake angle of tool will result in the formation of, बताइए हाई कटिंग स्पीड होनी चाहिए and large rake angle will tool will result, क्या रिजल्ट होगा बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर क्या हो सकता है, कंटिन्यूस चिप या डिसकंटिन्यूस चिप या continuous chip with built up edge and none of F, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा भाई कंटिन्यूस चिप, ठीक है, ये आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह देखिए भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The lathe centre are provide with standard taper known as, बताइए लेथ सेंटर जो होता है उस पर कौन सा टेपर प्रोवाइड किया जाता है, बताइए भाई। मॉस टेपर होता है, सेलर्स टेपर होता है, चैम्पमैन टेपर होता है, ब्राउन एंड शेपर टेपर होता है, बताइए। U P R V U N L J में पूछा गया क्वेश्चन है भाई, बताइए। तो इसका आंसर होगा मॉस टेपर, ठीक है, मॉस टेपर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, आंसर बताओ भाई, जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे, ज़्यादा बड़ा टेस्ट नहीं है, या न्यूमेरिकल मैं करा नहीं रहा हूँ अभी, मैं आपको न्यूमेरिकल भी करा दूंगा, ठीक है। In American Standard Association A S A system the tool numerical eight six five five ten five fifteen two M M then the side rake angle, बताइए। ये बहुत बार बता चुका हूँ मैं, आप वीडियो देख रहे होंगे तो बहुत बार बताया मैंने, ये बहुत डीपली बताया था इसको मैंने एक बार। बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा, देखो क्या पूछ रहा है ये, आपको पूछ रहा है साइड रैक एंगल, तो ठीक है साइड रैक एंगल हो जाएगा सिक्स, ठीक है सिक्स हो जाएगा सिक्स डिग्री। तो ये सब टूल सिग्नेचर में याद कर लेना कितने होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है सात होते हैं। तो सातों के नाम पता होना चाहिए आपको क्या क्या होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नहीं आ रहा तो भाई बता देना, ठीक है बता दूँगा क्वेश्चन नंबर तेरह को अच्छी तरीके से बाद में कभी भी, ठीक है पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, कमेंट बॉक्स में पूछ लेना मैं बता दूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए भाई, बताइए। The tail stock set over required to the turn a taper of the entire length of a workpiece having diameter D and D is small d is. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आता बहुत है, बताइए। देखो D by D upon two, C answer हो जाएगा, ठीक है सी आंसर इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बताइए भाई, फिफ्टीन बताइए question number, in a plane planer, planer में क्या होता है भाई बताइए।
प्लेनर में क्या होगा? Tool is stationary and work reciprocating, work is stationary and tool reciprocating, and tool move over stationary work and tool move over reciprocating work. बताइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर बताइए भाई जल्दी जल्दी। तो देखो इसका आंसर जो होने वाला है वो क्या होगा? टूल तो स्टेशनरी होता है एंड वर्क रेसिप्रोकेटिंग करता है, ठीक है, शेप प्लेनर में। इसका उल्टा होता है किसमें? शेपर में। शेपर में टूल होता है वो वर्क करता है, ठीक है, रेसिप्रोकेटिंग करता है, और वर्क होता है वो स्टेशनरी रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर बताइए भाई। बताओ, स्प्रिंग से रिलेटेड है क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है। In leaf spring the maximum bending stress develop in the plate. तो लीफ स्प्रिंग में जो मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस होता है वो क्या होता है भाई, बताइए क्या होता है? आंसर बताओ भाई, सिक्सटीन का आंसर बताओ। तो देखो थ्री, क्या आंसर होगा भाई? Three by two W L क्या हो जाएगा? एन बी टी स्क्वायर, ठीक है, यही तो होता है। तो बी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, three three W L upon two N B T square. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर बताइए भाई। ये लाइव टेस्ट है, ठीक है, आंसर बताते रहो इसका। Freon group of refrigerant are, बताइए कैसा है? सेवनटीन का आंसर बताइए भाई। तो इनफ्लेमेबल होगा या टॉक्सिक होगा या नॉन इनफ्लेमेबल एंड टॉक्सिक या non toxic and non inflammable, बताइए। तो इसका आंसर होगा non toxic and non inflammable, ठीक है, मतलब अज्वलशन, अज्वलनशील होता है ना, जो जलने वाला नहीं होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं नॉन इनफ्लेमेबल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर बताइए भाई। The boiling point of ammonia, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ये क्वेश्चन, याद कर लेना इसको, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर बताओ जल्दी जल्दी, आंसर सभी लोग आंसर बताओ भाई जल्दी जल्दी, क्या होगा? तो माइनस के thirty three point three degree Celsius होता है, ठीक है, सी आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन बताइए। नाइनटीन का आंसर बताइए। The centrifugal compressor are generally use for refrigerant that required. तो सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर होता है वो क्या कैसे यूज़ करा, करा जाता है बताइए। उन्नीस का आंसर बताइए। तो इसका सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर में होता है भाई वो लार्ज डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है, एंड लो कंडेंसिंग प्रेशर होता है, ठीक है, डी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर बताइए। आंसर बताओ भाई। एयर रेफ्रिजरेशन ऑपरेट ऑन, तो एयर रेफ्रिजरेशन साइकिल होता है किस पे, किस पे ऑपरेट करता है बताइए? कार्नोट साइकिल पे करता है या फिर रिवर्स कार्नोट साइकिल पे या रैंकाइन साइकिल पे या ब्रेटन साइकिल पे?
बताइए भाई। तो इसका आंसर होगा ब्रिटन साइकिल, ठीक है, ब्रिटन साइकिल पे होता है। तो आप सभी लोग क्या करेंगे, आप 20 क्वेश्चन जो कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है, 20 क्वेश्चन हो गए हैं वो कंप्लीट हो गए। इसका जो स्कोर है आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपने कितने कितने करे हैं, ठीक है। मुझे खुशी होगी आपने जो बताएंगे आप कि मैंने इतने करे हैं, तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे। बाकी टेस्ट को क्या करना है भाई, ठीक है, टेस्ट को लाइक कर देना भाई, ठीक है, रिक्वेस्ट है। जो भी टेस्ट मैंने बनाया है आपके लिए वो लाइक कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जो भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है, और वीडियो को चाहो तो लाइक कर देना, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट जो टेस्ट होगा उसकी मैं नोटिफिकेशन आपको दे दूंगा कब टेस्ट होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मैं बता दिया करूँगा एक दिन पहले टेलीग्राम पे या व्हाट्सअप ग्रुप पे। व्हाट्सअप ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और आपको मिलती रहेगी नोटिफिकेशन। और आपको UPRVUNL की मैं स्पेशल टेस्ट लेके आने वाला हूँ, तो वो भी आप करते रहिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। जय हिंद, जय भारत।